हलो दोस्तों आप सभी को मेरे चलेल में स्वागत है आज हम देखने वाले हैं क्लाश 10 का जो मुडल प्रस्ण पत्र जारे हुआ है उसका समाजिक विज्यां का सेट 1 को ठीक है चले हो लोग इस्टार्ट करते हैं और देखिए आपका जो समाजिक विज्यां का पहला जो प्रस पहला प्रस्ण है फ्रांस की करांती कव हुई तो इसका सजया हो जाएगा ओक्षेन घह यानी 1789 इसवी में दूसरा प्रस्ण है शामजिक उबबन्ध नामक पुष्टक का लेखा कौन था? तो इसका सजया हो जाएगा ओक्षेन क यानी रुसों अगला प्रस्ण तिस्था प्रस्ण है यांग इटली सोसाइटी की अस्थापना किस ने की थी तो इसका सजया बजाएगा ओक्षेन ख यानि मेजनी तिस्था प्रस्ण है इटली का एकिकरन कप पुरा हुआ तो इसका सजया बजाएगा ओक्षेन ख यानि 1861 पांचाप्रश्ण है सूल्क संग जो विराइनर की अस्थापना किसकी पहल पर की गई तो इसका सर्जाब उक्षेन क यानि परशा छटा प्रश्ण है जलियावला बाग हत्यकान कब हुआ तो इसका सर्जाब जाएगा उक्षेन क तेरा अप्रेल उनिस सो उनिस तो ले अगला प्रस्ण है कि साथवा प्रस्ण है हिंद सवराज नामक पुष्टक की राचना किस ने की थी तो इसका सजया हो जाएगा ओक्षन ख यानि मात्मा गांधी अगला प्रस्ण है आठवा प्रस्ण है सवराज हमारा जन्म सीध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे हैं यह किस ने कहा था तो इसका सजया हो जाएगा ओक्षन गा यानि बालगा गाधर तिलग आठवा प्रस्ण है ब्रिटिश सरकार ने केसर ए हिंद की उपाधी से किसे सामनित किया है तो इसका सजया हो जाएगा ओक्षन गा यानि महात्मा गांधी दस्वा प्रस्ण है सीमांद गांधी किसे कहा यात था तो इसका सजया हो जाएगा ओक्षन गा यानि अब्दुल गफर खान को चलिए अगला प्रस्ण है गारनर प्रस्ण है उत्पति के अधार पर संसाधन कितन परकार्क होते हैं तो इसका सजाव जाएगा ओक्षन क यानि दो परकार्क होते हैं बारवा प्रश्ण है पंजाब में भूमी नीमनी करण का नीम नंकित में से मुख्य करण क्या है तो इसका सजाव जाएगा ओक्षन ख यानि अधिक सिचाई तिया नवर प्रश्ण है पर्थ चोद्वन पस्टना है किस राईज में काली मिर्द्या मुख्यरूप से नहीं पाई जाती है तो इसका सजाव जाएगा ओक्सेन घह यानि रायस्थान पंद्वन पस्टना है इन में से कौन सी टीपनी प्राकिति गोनस पति जात और प्राने जात के हास का सही करण नहीं है से जाव हो जाएगा ओक्सेन घह यानि 1973 में इसका सही जाव हो जाएगा ओक्सेन घह यानि इन में सभी अठान और पस्टन है 14 अताबदी में किसने दिल्ली में सीरी कोट छेत्र में जल की सफलाई के लिए होज खास का निर्मान करवाया तो इसका सजाव यहां पर आपका यहां पर नहीं दिया हुआ है तो इसका सजाव हो जाएगा खेल जी जो कि आपका ओक्सर में नहीं है तापको किसी में भी ट आपका सही नहीं है तो इसका सजाव जाएगा ओक्सेन घह यानि वह उद्धे से परिवजनाएं हमारे उद्धोग और घहरों के लिए विद्यूतियूत परिदा करती है तो लेगला प्रस्ण प्रस्ण कि by इसाप प्रस्ण है सर्दाव सरवरबांद किस नाधी पर बनाया गया है इसका सजाह प्रसुल अग्सेन घह है आप लिज्टों किसी देश का विकास किस अधर नीदाये के जा सकता है कि इसका प्रस्ण प्रस्ण है 22 परिवारों के परती बेक्थी आय पांच हजार है अगर तीन परिवारों की आय करमस चार हजार साथ हजार तीन हजार है तो चौन्थे परिवार काई क्या होगा तो इसका सजा हो जाएगा ओक्षन घह यानि 6000 तो इसका सजा हो जाएगा ओक्षन घह यानि उप्रुक्त सभी तो इसका सजा हो जाएगा ओक्षन घह यानि प्रात्मिक गात्मिक अगला परशन हो मैंjor सविष प्रस्न है कि व्यच्छात्र जो शरकार दोनारां पंजेक्रित होते हैं और इन्हें सर्कारी riendsयम और बीनियम का अनुपलन करना होता है कहलाते हैं उसको जाते हैं इसका शाख सेजंछब होजाएगा ओक्षन कं यानि संगटित छेत्रा अगला परशन है रमेज, सुरेश, नरेश और राकेश चार भाय है रमेज खेतों में काम करता है शुरेश किसी फेक्टरी में मजदूरी करता है नरेश एक सिच्छाक है और राकेश एक टेक्सी ड्राइवर है इन में से किसके कायर ये सेवा छेत्रक क के अंतरगत आते हैं तो इसका सेज़ा हो जाएगा ऑक्षेन ग यानि नरेश राकेश्ट अठाथ है रोहन एक अकुसल बेरोजगार युवक है वह रोजगार की गरांटी देने वाली सरकारी योजनावों योजना मान रहेगा के तहत अपना पंजयन करवाता है रोहन को संग यानि सौव दिन कि अगला प्रस्णा है एक खेत में लचमन और उसके परिवार के चार ब्यक्ति काम करते हैं जिसमें सलाना 20 किंटल ग्यहों का उत्पादन होता है लचमन के चेहरे लचमन के चचेरे भाई करन ने एक वर्ष तक लचमन और उसके परिवार साथ मिलकर क कोई ब्रिधी नहीं हुई करन की परस्थिती को किन से निव रखा जाएगा तो इसका सजया हो जाएगा ओक्षन क यानि मौसमी विरजगार तिस्वा प्रस्णा है अर्थ द्योस्था में परतेग छेत्र के अंतिम उत्पाद की यह गन्ना क्यों की जाती है तो इसका सजया ह जाएगा ओक्षन ख दोहरी गन्ना की समस्या से बचने के लिए अगला प्रस्णा है सत्ता की साज़दारी के समंद में नियून में कौन सा कथन असाइति है यानि गलत कौन है तो इसका सजया बजाएगा ओक्षन ग यह अस्थिता एवंग आपसी फूट को बढ़ाती है बत यानि एस्पैनिस कि त्याति समय प्रस्णा है कि सोतन्त राइष्ट बनने के बाद स्रीलंका में किसे राजभासा घोशित क्या गया तो इसका सजया बजाएगा ओक्षन घह यानि सिहली चोतिसमय प्रस्णा है स्रीलंका सोतन्त राइष्ट कब बना तो इसका सजया बजाएगा ओक्षन घह यानि 1948 में प्रस्णा है निवन में कोन संगवात की एक विशेष्टा नहीं है तो इसका सजया बजाएगा ओक्षन घह यानि भीवीन अस्तरों की सरकारों के अधिकार छेत्र समिधान में अस्पष्ट रूप से वनित नहीं होते हैं अगला प्रस्णा है 36 प्रस्णा है निवन में कोन भारत की अनसुचित भासा के रूप में सामिल नहीं है तो इसका सजया बजाएगा ओक्षन घह यानि अर्वी कि यानि वास्तिक विक्रेंदिकरन की दिशा में एक बड़ा कदम 1992 में उठाया गया कि अगला प्रस्ण है कि उन्च प्रस्ण है नियून में से कौन समयलित नहीं है तो इसका सज़ाव जाएगा ऑक्षन घह यानि दबाव समू राजनितिक में सिधे भाग लेते हैं तो मैंने इस सेट का सारा प्रस्ण का सोल्व करा दिया दोस्तों अगर इसी तरह आपको सारा सेट का सोलिशन जाहिए तो पिलिज आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि मैं आप तक वीडियो को पहुंचा सकूं और दोस्तों अगर आप इसका प्रप्त करना च अगर आप टिलेग्राम नहीं चलाते हैं तो मेरा वाट्सप ग्रूप में जूड़ सकते हैं इस वीडियो के निचे डिस्क्रिप्शन वाट्सप नमर दिया हुआ है उससे आप जाके मैसेज किजिए वहाँ पर आपको वाट्सप ग्रूप में जूड़ जाएगा ठीक है त बात मिलेत नहीं